हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। Apple ने रिलीज़ कर दिया है iOS 15.3 का पब्लिक stable version. आप में से सभी के iPhone के लिए ये अवेलेबल है, आप जाके बिंदास इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हो और करना भी चाहिए क्योंकि एक बहुत ही Important Update है। और क्यों है इतना Important Update, ये इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो में आगे आपको अपडेट के बारे में इन्फॉर्मेशन देने के पहले दोस्तों thank you so much और आप लोगों भी कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि बस अब 1000 सब्सक्राइबर्स दूर है हम लोग 1 मिलियन के मार्क से। तो हो सकता है जब मैं वीडियो पब्लिश करूँ या जब ये वीडियो आप देख रहे होंगे उस टाइम पे हमारा 1 मिलियन सब्सक्राइबर का जो मार्क है, 10 लाख लोगों की यूट्यूब फैमिली का जो मार्क है वो पूरा हो चुका होगा। तो आपको thank you so much और आपको भी बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस कि हमने इतनी बड़ी एक यूट्यूब फैमिली क्रिएट कर ली है सक्सेसफुली। तो फिर से आ जाते हैं दोस्तों iOS 15.3 पे। तो ये जो अपडेट आया है ये आया है 1.06 जीबी का मेरे iPhone 13 Pro Max पे। कोई भी iPhone हो आपके पास, आपको इतने ही जीबी का अपडेट जो है देखने मिलेगा। हो सकता है 950 एमबी हो या फिर 1 जीबी या उससे थोड़ा ऊपर। बहुत पुराने किसी वर्जन से आ रहे हो then that is a different story. iOS 15.2.1 से आ रहे हो तो आपको इसके आसपास ही Update size देखने मिलना चाहिए। अगर इससे थोड़ा ज़्यादा कम भी मिलता है तो फिक्र मत करना, डाउनलोड इंस्टॉल पे क्लिक करके उसको इंस्टॉल कर लेना। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स और पैरामीटर्स हम देख लेते हैं अपडेट के पहले और बाद वाले। यहाँ पे सॉफ्टवेयर वर्जन जो है अपडेट से पहले का वो है नाइनटीन सी सिक्सटी थ्री और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो था वो था two hundred twenty three G B का मेरे iPhone 13 Pro Max पे, जो कि टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला है। और यहाँ पे दोस्तों modem फर्मवेयर था अपडेट से पहले one dot three two dot zero nine. Update के बाद ये two twenty three point nine two G B का जो स्टोरेज है ये बढ़ के two twenty four point two six G B हो गया है। तो यहाँ पे ये अच्छी चीज़ है, यानी कि अवेलेबल फ्री स्पेस जो है वो घटा नहीं है। तो this is a good thing. यहाँ पे देख सकते हैं आप नया build number जो कि है नाइनटीन डी फिफ्टी, ये वही build number है जो आपको iOS 15.3 के आरसी वर्जन पे देखने मिलेगा। तो जो लोग आरसी वर्जन इंस्टॉल किए हुए हैं या बेटा वर्जन इंस्टॉल किए उनको सिर्फ प्रोफाइल डिलीट करना है और वो लोग stable version पे ऑटोमेटिकली आ गए। यहाँ पे नया modem फर्मवेयर भी आपको देखने मिलेगा दोस्तों। तो ये जो नया modem फर्मवेयर आया है दोस्तों, इसकी वजह से आपका नेटवर्क जो है वो डेफिनेटली आपको बेटर देखने मिलेगा। अब यहाँ पे एक बार देख के परेशान मत होना, कई बार बता चुका हूँ, लेकिन कुछ लोग नए होते हैं तो उनको बताता हूँ कि ये ऑफिस का एनवायरनमेंट है जहाँ पे साउंड प्रूफिंग वगैरह की हुई है, तो एयरटेल का नेटवर्क इतना ही आता है एक से दो बार। और जियो का अगर मैं आपको बता दूँ तो यहाँ पे इस वाले Phone के अंदर जो है मैंने जियो का डाल के रखा है, तो यहाँ पे भी देख सकते हैं एक बार, दो बार, तीन बार ऐसे ही आता है। तो यहाँ पे मैं क्योंकि इस्तेमाल कर रहा हूँ iOS 15.3 का आरसी वर्जन काफ़ी टाइम से, तो ये बता सकता हूँ मैं आपको कि यहाँ पे नेटवर्क रिलेटेड आपको इतनी शिकायत जो है देखने नहीं मिलेगी। फिर भी देखने मिलती है तो शॉर्ट्स वगैरह मैं डालती रहता हूँ, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों इस वाले अपडेट के अंदर क्या कुछ आपको नया देखने मिलेगा, तो यहाँ पे आपको बता दूं कि नए फीचर्स जो है इस वाले अपडेट के अंदर आपको देखने मिलेंगे, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट फिक्सेस जो है यहाँ पे Apple ने किया है। पहला फिक्स क्या किया है वो मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पे सेटिंग में लेके चलता हूँ, जनरल में, जनरल में लेके जाता हूँ आपको iPhone स्टोरेज के अंदर। यहाँ पे जो स्टोरेज बग था वो इशू अब यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। ये चीज़ मैं वहाँ पे भी चेक कर चुका हूँ मेरे आरसी वर्जन के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टोरेज बग यहाँ पे नहीं है और अदर्स वाला स्टोरेज है वो बहुत ही ज़्यादा अगर आपका होता होगा तो यहाँ पे वैसा आपको देखने मिलेगा। टू फिफ्टी सिक्स जीबी के iPhone के लिए ये सिस्टम डेटा साढ़े ग्यारह जी बी का, iOS nine point two G B का एकदम नॉर्मल है, बिल्कुल भी ज़्यादा की तरफ नहीं है। तो यहाँ पे स्टोरेज बग या फिर ये स्टोरेज जो है कैलकुलेटिंग पे अटक जाता है, ये सब आपको जो है जनरली देखने नहीं मिलेगा। हो सकता है ज़्यादा ऑक्यूपाइड है आपका स्टोरेज तो थोड़ा ज़्यादा टाइम ले सकता है आपका iPhone स्टोरेज कैलकुलेट करने में, लेकिन स्टोरेज बग Apple ने यहाँ पे हटा दिया है। दूसरी चीज़ है दोस्तों Apple music. Apple music application का इस्तेमाल करते हैं तो Apple म्यूजिक एप्लीकेशन जो है बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन करा था आईफोन्स के ऊपर, तो ये चीज़ जो है Apple ने यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर फिक्स किया है। तो आप अगर Apple म्यूजिक सुनते हैं तो ये अपडेट आपके लिए खुशखबरी है, क्योंकि आप अपने iPhone की बैटरी जो है आप कंजर्व कर सकते हैं, बैकग्राउंड में ये इतना जो है बैटरी ड्रेन नहीं करेगा। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों जो कि आपको यहाँ पे मजबूर करेगी इस वाले अपडेट को डाउनलोड इंस्टॉल करने के लिए, वो ये है कि यहाँ पे बहुत बड़ा बग Apple ने फिक्स किया है। एक बहुत ही खतरनाक सिक्योरिटी रिस्क है जो Apple ने यहाँ पे फिक्स किया है इस वाले अपडेट में, तो आपको करना ही चाहिए। अगर आप इस्तेमाल करते हो सफारी ब्राउजर, तो सफारी का एक बग है जो Apple ने इस वाले अपडेट में फिक्स कर दिया है। ये क्या करता था, आपका जो ब्राउजिंग हिस्ट्री है, जो भी वेबसाइट आप विजिट करते हो उसमें अगर वो बग है, मैलिशियस कुछ सॉफ्टवेयर है, तो वहां पे जो आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री है उसको वहां पे उस वेबसाइट को वो दे देता था। तो यहाँ पे अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो अभी तक पुराना iOS version, तो इस वाले अपडेट पे चले जाइए ताकि आपका जो सफारी का ब्राउजिंग एक्सपीरियंस है वो ज़्यादा सेफ हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी सारी इन्फॉर्मेशन जो नाइन टू फाइव के इस आर्टिकल के अंदर आपको देखने मिल जाएगी। तो यहाँ पे ये काफ़ी बड़ा रिस्क था, ये वल्नरेबिलिटी थी जो Apple ने यहाँ पे फिक्स किया है, इसलिए ये अपडेट जो है काफ़ी Important Update है। अब iOS 15.3 का जो ये अपडेट आया है दोस्तों, इसमें परफॉर्मेंस कैसा है बता देता हूँ आपको, क्योंकि मैं यहाँ पे काफ़ी दिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ आरसी वर्जन, तो यहाँ पे मुझे जो है कोई भी इसके अंदर दिक्कत नहीं आ रही है। बहुत ही अच्छा अपडेट है, 15.3 का काफ़ी stable Update है। ऐप क्रैशेस वगैरह जो है इसमें मिनिमम है। जियो के ऊपर मामूली कॉल ड्रॉप वगैरह मुझे देखने मिला है, लेकिन हो सकता है वो कैरियर की गलती हो, तो यहाँ पे मैं एग्जैक्टली नहीं बोल सकता अभी, इसलिए मैं इसका फॉलो वीडियो बनाऊंगा तो आपको बताऊंगा कि जियो और एयरटेल दोनों पे जो है मुझे नेटवर्क का एक्सपीरियंस कैसा रहा है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस तो अच्छा है, लेकिन हम यहाँ पे जो बेंचमार्क्स है वो देख लेते हैं कि बेंचमार्क्स जो है हमको क्या स्टोरी बताते हैं। तो यहाँ पे आ गया दोस्तों मैं गीकबेंच 5 में और हिस्ट्री में लेके चलता हूँ। हिस्ट्री में पहले की और बाद की दोनों कहानी देख लेते हैं। तो 15.2.1 पे सिंगल कोर का स्कोर था 17424842 और यहाँ पे है 17294732। तो मामूली कम हुआ है क्योंकि फ़ोन जब मैं अपडेट करा था तो थोड़ा सा हीट होता है, उस टाइम पे मैंने इसको चेक किया तो मामूली सा कम हुआ है, देख सकते हैं आप। ऑलमोस्ट सिमिलर ही आपको यहाँ पे जो है परफॉर्मेंस देखने मिलेगा। और अगर मैं कंप्यूटेशन बेंचमार्क दिखा दूं आपको गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह, तो यहाँ पे भी सेम स्टोरी है 14,524 और यहाँ पे है 14,263। तो अगर मैं इसको थोड़े दिन यूज़ करूँ और फिर से जो है मैं यहाँ पे सीपीयू और जीपीयू स्कोर चेक करूँ तो यहाँ पे अगेन वही सेम मुझे सीपीयू जीपीयू स्कोर बताएगा, क्योंकि 19-20 का ही फर्क है। और क्योंकि यहाँ पे दोस्तों मैं iOS 15.3 का जो वर्जन है, आरसी वर्जन जो बेटा वर्जन है, चला रहा हूँ काफ़ी टाइम से, तो यहाँ पे हम battery life के बारे में भी डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पे फॉलोअप का वेट करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे बैटरी हेल्थ बताता हूँ, iPhone 13 प्रो है मेरा, 100% बैटरी हेल्थ है। और यहाँ पे अगर मैं लास्ट 10 डेज का आपको यूजेज बताऊं तो यहाँ पे देख सकते हैं एवरेज स्क्रीन ऑन टाइम जो है वो 9.5 घंटे या 10 घंटे के आसपास का है, जहाँ पे सोशल मीडिया का भरपूर मैंने इस्तेमाल किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ट्रेडिंग एप्लीकेशन है, जीमेल वगैरह है, फिर अपने जितने भी फेस टाइम कॉलिंग वगैरह वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे किया है। और अगर एक एक दिन का हम डेटा देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना जो है यूजेज टाइम वगैरह हमको देखने मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा और सॉलिड battery life जो है देखने मिलती है इस वाले अपडेट के अंदर भी, ख़ास तौर पे जो लेटेस्ट आईफोन्स पे अगर आप है तो, तो यहाँ पे भी जो है आपको अच्छी battery life आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि heating वगैरह मिनिमम ही है और वैसे भी ठंडी का सीजन है तो क्या ही हीट होगा आपका iPhone. इसके अलावा दोस्तों Apple ने WatchOS 8.4 भी रिलीज किया है और इसके अंदर कुछ चार्जर जो है वो सही तरीके से काम नहीं करे थे तो उसको यहाँ पे फिक्स किया। तो अगर आपके पास Apple वॉच है तो WatchOS 8.4 भी आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना चाहिए। इसका जो Update size है that was 192 MB। और ना सिर्फ iOS या WatchOS बल्कि iPadOS भी Apple ने 15.3 जो है वो रिलीज कर दिया और इसके अंदर भी सेम फिक्सेस आपको देखने मिलेंगे, सेम सिक्योरिटी बग फिक्सेस देखने मिलेंगे। तो ये भी आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना चाहिए। This is also very important. यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर अपडेट्स आते हैं दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर अभी तक आप iOS 14.8.1 वगैरह चला रहे हो तो Apple has stopped signing that update. अभी आप जो है उस पर चलाना अपने iPhone को, it is not that safe. तो बेटर यही रहेगा दोस्तों कि आप जो है जाकर iOS 15.3 जो है अपडेट कर लीजिए। फिर भी अगर आप रुकना चाहते हैं तो मैं ज़रूर उसका फॉलो वीडियो बनाऊंगा, लेकिन क्योंकि इसमें आपकी सिक्योरिटी, सेफ्टी, प्राइवेसी से रिलेटेड एक बग है जो Apple ने फिक्स किया, इसलिए मैं चाहता हूं कि अभी आप अपडेट कर लो। बाकी चीज़ों के अंदर कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े that is a different thing, लेकिन आपकी प्राइवेसी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। अगर आप सोच रहे हो दोस्तों ये क्या वॉलपेपर मैंने लगा के रखा है और यहाँ पे मेरे वॉच पे ये कौन सा वॉच फेस है, तो ये नए वॉच फेस और नए वॉलपेपर्स Apple ने खुद लॉन्च किया है। इसके साथ लॉन्च किया एक नया ब्रेडेड सोलो लूप जो कि ब्लैक यूनिटी को सिंबलाइज करने के लिए, और ये नया वॉच फेस और ये नए वॉलपेपर आपको कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है अगर आप खुद कर सकते हो देन वेरी गुड, अदरवाइज मैंने एक शॉर्ट वीडियो बना के रखा है जो मैं सुबह डाल दूंगा, तो वो भी आप चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.